नमस्कार बच्चों, हिंदी कक्षा में आप सभी का स्वागत है। आज का हमारा विषय अलंकार है। अलंकार का अर्थ क्या है, अलंकार की परिभाषा क्या है, अलंकार की उपयोगिता क्या है, अलंकार का प्रयोग कहाँ और क्यों किया जाता है, इन सब बातों पर हम चर्चा करेंगे। तो जानते हैं अलंकार। अलंकार का सामान्य अर्थ है आभूषण। आभूषण अर्थात गहना, जिसे अंग्रेजी भाषा में आप ज्वेलरी भी कहते हैं। अलंकार शब्द दो शब्दों से मिलकर बनता है, अलम प्लस कार। यहाँ अलम का अर्थ है आभूषण और कार का अर्थ है करने वाला, और कार जो है ये कर धातु से बना है जो सुसज्जित करने वाला होता है। सामान्य भाषा में आभूषण को गहना भी कहा जाता है, अंग्रेजी भाषा में ज्वेलरी कहा जाता है और शुद्ध हिंदी में हम इसे आभूषण कहते हैं। अलंकार कविता की शोभा को बढ़ाने का काम करते हैं। अब जानते हैं अलंकार की परिभाषा। अलंकरोति इति अलंकारः, अर्थात जो अलंकृत करता है वही अलंकार है। शब्द और अर्थ में चमत्कार उत्पन्न कर कविता की शोभा बढ़ाने वाले तत्व को अलंकार कहते हैं। काव्य की सुंदरता बढ़ाने वाले यंत्र को ही अलंकार कहते हैं। और तीसरी परिभाषा, अतः काव्य को शब्दों और दूसरे तत्वों की मदद से सुसज्जित करने वाला ही अलंकार कहलाता है। तो ये तीन परिभाषाएं थी और साथ में एक संस्कृत की परिभाषा अलंकरोति इति अलंकारः। तो ये चार परिभाषाएं हैं जो अलंकार को परिभाषित करती हैं कि अलंकार वाकई है क्या। अब जानते हैं अलंकार की आवश्यकता। जिस प्रकार मनुष्य अपनी सुंदरता बढ़ाने के लिए विभिन्न आभूषणों का प्रयोग करता है, उसी तरह काव्य की सुंदरता बढ़ाने के लिए कवि के द्वारा अलंकारों का प्रयोग किया जाता है। कविता की सुंदरता को बढ़ाने के लिए कवि विभिन्न प्रकार के अलंकारों का प्रयोग करता है। ये अलंकार संख्या में बहुत अधिक हैं, हम जानते हैं बारी-बारी ये हैं क्या। अलंकार के भेद। अलंकार के भेद कितने हैं? अलंकार संख्या में तो बहुत हैं, लेकिन भेद कितने हैं? अलंकार मुख्यतः दो प्रकार के हैं, अर्थात दो प्रकार के इनके भेद हैं। नंबर एक शब्दालंकार और नंबर दो अर्थालंकार।
शब्दालंकार। शब्दालंकार दो शब्दों से मिलकर बना होता है, शब्द प्लस अलंकार। शब्द के दो रूप होते हैं, ध्वनि और अर्थ। ध्वनि के आधार पर शब्दालंकार की सृष्टि होती है, अर्थात शब्दालंकार बनता है। जो अलंकार शब्दों के माध्यम से काव्य को अलंकृत करते हैं वे शब्दालंकार कहलाते हैं। सामान्य भाषा में हम कह सकते हैं, शब्दों के माध्यम से कविता में जो चमत्कार उत्पन्न होता है वह शब्दालंकार होता है। शब्दालंकार के भेद कितने हैं? शब्दालंकार के तीन भेद हैं। नंबर एक अनुप्रास अलंकार, नंबर दो यमक अलंकार और नंबर तीन श्लेष अलंकार। तो जानते हैं इन तीनों अलंकारों को बारी बारी। नंबर एक अनुप्रास अलंकार। सबसे पहले अनुप्रास अलंकार की परिभाषा। जब कविता की किसी पंक्ति में कोई वर्ण दो या दो से अधिक बार एक ही क्रम में आए तो वहाँ अनुप्रास अलंकार होता है। बहुत ध्यान देने वाली बात है कि कोई वर्ण, विशेष तौर पे बात की जा रही है वर्ण, और वो दो या दो से अधिक बार एक ही क्रम में आए, उसका नंबर सेम होना चाहिए। जैसे चारु चंद्र की चंचल किरणें खेल रही थी जलथल में, यहाँ चा वर्ण की आवृत्ति बार बार हो रही है। एक दूसरा उदाहरण देखिए, रघुपति राघव राजा राम, इस पंक्ति में, काव्य पंक्ति में रा वर्ण की आवृत्ति बार बार हो रही है। मधुर मधुर मुस्कान मनोहर, इस पंक्ति में माँ वर्ण की आवृत्ति बार बार हो रही है। सत्य स्नेहशील सुख सागर, यहाँ पर सा वर्ण की आवृत्ति बार बार हो रही है, जो बार बार यह बतलाने का प्रयास कर रही है कि इस पंक्ति में अनुप्रास अलंकार है। नंबर दो यमक अलंकार। परिभाषा, जब कविता की किसी पंक्ति में एक जैसे दो शब्द आएं और दोनों के अर्थ अलग अलग हों तो वहाँ यमक अलंकार होता है। ध्यान देने योग्य बात है कि एक जैसे दो शब्द आएंगे और दोनों शब्दों के अर्थ अलग होंगे। कैसे? उदाहरण देखते हैं। काली घटा का घमंड घटा, ये काव्य पंक्ति है। काली घटा का घमंड घटा, यहाँ घटा शब्द की आवृत्ति भिन्न भिन्न अर्थ में हुई है। पहले घटा शब्द वर्षा काल में उड़ने वाली मेघमाला के अर्थ में हुआ है, यानी बादलों के रूप में, और दूसरी बार घटा का अर्थ कम हुआ है। काली घटा काले बादल का घमंड घटा, उनका घमंड कम हुआ, अर्थात मेघमाला जो है उनका घमंड कम हुआ। इस प्रकार ये अर्थ की सृष्टि हुई है यहाँ।
नंबर तीन, श्लेष अलंकार। परिभाषा, श्लेष का अर्थ है चिपका हुआ। जब कविता की किसी पंक्ति में एक ही शब्द के एक से अधिक अर्थ निकलें, वहाँ श्लेष अलंकार होता है। उदाहरण, रहीम का एक बहुत ही फेमस उदाहरण है, रहीमन पानी राखिए, बिन पानी सब सून, पानी गए ना उबरे, मोती मानुष चून। इस दोहे में रहीम ने पानी के तीन अर्थ प्रयोग किए हैं। पानी शब्द में तीन अर्थ आ गए हैं। कैसे? पानी का पहला अर्थ है मनुष्य के संदर्भ में, जब इसका मतलब विनम्रता से है। पानी का दूसरा अर्थ आभा यानी तेज या चमक से है, जिसके बिना मोती का कोई मूल्य नहीं है। अगर मोती चमकेगा नहीं तो उस मोती क्यों बनेगा वो, उसको मोती कौन मानेगा। पानी का तीसरा अर्थ है जल से, जिसे आटे या चून से जोड़कर दर्शाया गया है। तो बच्चों, ये थे आपके शब्दालंकार। शब्दालंकार।